नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube channel technicalpankajzone में। और जैसा कि आज का वीडियो है timestope एप्लीकेशन में किस प्रकार से अकाउंट क्रिएट करना है। अगर आपने अभी तक अकाउंट क्रिएट नहीं किया है timestope एप्लीकेशन में तो उसका कंप्लीट प्रोसेस मैं बताने वाला हूं। और दूसरी बात है कि बहुत सारे ऐसे हमारे यूजर्स हैं जिनका यहाँ पर रिकवर करने में प्रॉब्लम आ रही है। अकाउंट को रिकवर करने में प्रॉब्लम इसलिए आ रही है क्योंकि या तो उनके पास प्राइवेट की नहीं है या पासवर्ड गलत है। तो इसे हम किस प्रकार से सॉल्व कर सकते हैं इसके बारे में भी मैं यहाँ पर इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो अगर आपने इस अकाउंट को क्रिएट नहीं किया है तो पहले मैं आपको बताऊँगा कि किस प्रकार से यहाँ पर अकाउंट को क्रिएट करना है। तो दोस्तों आई होप आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और यहाँ पर बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आपको जो छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन है उसका वीडियो सबसे पहले मिल सके। और वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन फ्रेंड्स अगर अच्छा लगे तो लाइक भी ज़रूर करना। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो प्ले स्टोर पर चलते हैं। प्ले स्टोर पर हमें यहाँ पर timestope टाइप कर लेनी है, जैसा कि आप होम स्क्रीन पर देख रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करना है, इसे डाउनलोड करने के बाद नेक्स्ट स्टेप जो आएगा कुछ इस प्रकार का आएगा timestope का। यहाँ पर ऑलरेडी मेंशन किया गया है कि don't stop your time, just stop your time, ठीक है। अब यहाँ पर जो एक सेक्शन आप देखेंगे कि एक प्राइवेट की है एंड क्या है यहाँ पर एक नेक्स्ट ऑप्शन है आपके सामने पासवर्ड का है, ठीक है। तो अब ये क्या है कि इन दोनों में से अगर आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है तो इसके बारे में मैं आगे आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से इसको रिकवर करना होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पर क्या करना है कि लॉगिन विथ सर्टिफिकेट का एक ऑप्शन है, लॉगिन का ऑप्शन है एंड फॉरगेट पासवर्ड है और न्यू अकाउंट है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर न्यू अकाउंट वाले सेक्शन पे क्लिक करना है क्योंकि ये अभी न्यू यूजर्स के लिए है, ठीक है। तो न्यू अकाउंट पे हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने इस प्रकार का इंटरफेस आता है जिसमें टर्म ऑफ यूज़ के अकॉर्डिंग यहाँ पर एग्री वाले सेक्शन पे हमें यहाँ पर क्लिक करना है, ओके। जैसे ही यहाँ पर एग्री वाले सेक्शन पे हम क्लिक करेंगे तो एक्सेप्ट का जो ऑप्शन है ये जो है कि डार्क हो जाएगा। एक्सेप्ट वाले सेक्शन पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने ऐसा इंटरफेस आ जाता है। तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आईडी मांग रहा है और साथ में इंटर योर पासवर्ड है and re enter your password witness है, ठीक है। तो आईडी में जैसे कि यहाँ पर जो विटनेस है, विटनेस में जैसे कि मैंने यहाँ पर दिया है टेक्निकल दा, ओके, टेक्निकल दा दिया है और पासवर्ड आप क्रिएट कर सकते हो। जैसे अगर आपका नाम राहुल है तो राहुल में जैसे कि for example Rahul at the rate X Y Z one two three ऐसे कर सकते हैं। तो पासवर्ड आप यहाँ पर इजीली क्रिएट कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर जो सबसे पहला ऑप्शन है जिसमें मैंने यहाँ पर A P M A one two three यहाँ पर दिया है। तो ऐसे ही आपको यहाँ पर एक जो है कि रेफर कोड ये होगा आपका। तो यहाँ पर एक यूनिक कोड आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर मेरा जो विटनेस आईडी है, विटनेस आईडी यहाँ पर जो ये शो कर रहा है टेक्निकल डा, ओके। तो ये वाले सेक्शन पे आप फिलअप कर सकते हैं टेक्निकल डा, ठीक है। यहाँ पर जो सेकंड ऑप्शन है यहाँ पर। अब नेक्स्ट है यहाँ पर कि जेंडर और मेल में आपको सेलेक्ट कर लेना है, जेंडर या मेल में। और फुल नेम में यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देना कि जो आपका आधार कार्ड में नाम है सेम वैसा ही आपको यहाँ पर नेम मेंशन करना है। अब यहाँ पर जो दो ऑप्शन दिया हुआ है, एक हिंदी में एंड एक इंग्लिश में। तो हिंदी में क्या है कि आप हिंदी में भी अपना नाम यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं, अगर नहीं करना चाहते हैं तो इंग्लिश में भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। हालांकि इंग्लिश वाले सेक्शन में आपको इंग्लिश में ही अपना नाम सबमिट करना है। अब नेक्स्ट है यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ है, और डेट ऑफ बर्थ में यहाँ पर आपको जैसा आपका आधार कार्ड में है वैसा ही आपको यहाँ पर कर लेनी है। उसके बाद नेक्स्ट वाले सेक्शन पे क्लिक करना है और आगे आप देखोगे कि यहाँ पर इंफॉर्मेशन कंफर्म्ड है। यहाँ पर इन्होंने एक चेतावनी भी दिया है। चेतावनी क्या है कि यहाँ पर जो आपकी आईडी है, ठीक है, जो ये आईडी जब आप किसी को रेफ़र करोगे तो वहाँ पर जो विटनेस आईडी यूज होगा वो आपका ये आईडी यूज होगा, ठीक है। जैसा कि विटनेस आपने अगर आपने यूज आप यूज करते हैं टेक्निकल दा, ओके। अब यहाँ पर नेक्स्ट है इंडिया का ऑप्शन आ गया, यानी कि आप इंडिया से हैं एंड आपका नेम हो गया, और यहाँ पर आपने जेंडर सेलेक्ट किया था वो है, और यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ है। अब यहाँ पर ये ध्यान देने वाली बात है फ्रेंड्स कि ये जो आपने इन्फॉर्मेशन दिया है ये हंड्रेड परसेंट क्लियर होना चाहिए, यानी कि जो आपका पहचान पत्र है, आइडेंटिटी है, उसमें ये सारी चीज़ें मेंशन होनी चाहिए। अगर जब KYC होगा उस टाइम में अगर ये जो आपने फिलअप किया है इसमें से कोई भी एक गलत होता है तो आपका KYC को रिजेक्ट कर दिया जाएगा, इस बात का आप ध्यान रखना, ठीक है। अब हम नेक्स्ट यहाँ पर चलते हैं। तो नेक्स्ट में आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा। तो नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है, जिसमें हमें यहाँ पर मेल आईडी सबमिट करना होता है और री मेल योर ईमेल, ठीक है, री इंटर योर मेल का है। तो यहाँ पर जैसे कि ऑप्शन दिया हुआ है, लेटर का एक ऑप्शन दिया हुआ है एंड रजिस्टर का। तो यहाँ पर आप लेटर कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप यहाँ पर अपना मेल आईडी दे दें, क्योंकि इससे आपको इन फ्यूचर में इस अकाउंट को रिकवर करने में आसानी आएगी। जैसा कि अभी क्या है कि बहुत सारे ऐसे यूजर्स हैं जिन्हें पासवर्ड से भी जो ये अकाउंट है इसको लॉगिन करने में प्रॉब्लम्स आ रही हैं। अगर वो मेल आईडी अपना स्टार्टिंग में दिए रहते तो मेल आईडी में जो उनका इन्फॉर्मेशन है तो क्या है कि रिकवर करने के लिए मेल आईडी पे उनका जो री जो पासवर्ड क्रिएट होगा वो अपने उनके मेल आईडी पे चला जाएगा। तो इसका ये बेनिफिट है रिकवर करने में ओवरऑल, ओके। तो जो क्या है कि आपका रिकवर करने के लिए यहाँ पर मेल आईडी सबमिट कर लेना है, और जब ये आप सबमिट कर लोगे तो यहाँ पर इस प्रकार का आपके पास इंफॉर्मेशन आ जाएगा कि the storage access right is change as in Google policies, so the TimeStope certificate storage method will be change accordingly. The certificate will be saved in download folder instead of being saved with the default link. तो इसे आप क्लोज कर सकते हैं या शेयर भी कर सकते हैं। अब ये क्या है, इसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन आपके सामने आएगा, यहाँ पर जो मेल आईडी आप रजिस्टर करोगे वो करके आपको रजिस्टर कर लेना है। और रजिस्टर करेंगे तो आपके रजिस्टर जो मेल आईडी है वहाँ पे छः अंक का ओटीपी जाएगा। ओटीपी को यहाँ पर आप सबमिट कर लोगे तो सबमिट करने के बाद अब क्या होगा, आपके सामने इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा, टाइम स्टॉप एप्लीकेशन का होम पेज। तो ऐसे आपका क्या है, आपका अकाउंट क्रिएट हो गया। जब आप अपना अकाउंट क्रिएट कर लेते हैं तो प्रोफाइल वाले सेक्शन में आप आओगे तो यहाँ पर और भी चीज़ें वेरीफाई करने के लिए ऑप्शन आता है, जैसे कि सर्टिफिकेट का आ जाता है, ठीक है, और जो है कि प्रोफाइल का आता है पासवर्ड का एंड मेल का आपने अगर जो मेल ऑलरेडी किया है तो यहाँ पर राइट का चिन्ह दिखाएगा। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स है आपका प्राइवेट की, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये जो प्राइवेट की है इसे किसी नोटबुक डायरी में नोट करके आपको रख लेनी है। अगर प्राइवेट की आपका रहेगा तो ना पासवर्ड की ज़रूरत पड़ेगी ना मेल आईडी की ज़रूरत पड़ेगी। आप इजली अब किसी भी डिवाइस में जो है कि अगर आप अलग मोबाइल फ़ोन में भी TimeStope एप्लीकेशन को लॉगिन करना चाहोगे तो अगर आपके पास प्राइवेट की रहेगा तो आप इजीली वे में कर पाओगे। अब यहाँ पर बात करते हैं जो ये पब्लिक की है, तो ये पब्लिक की का यूज जैसे कि हम जो कॉइन है TimeStope कॉइन को सेंड और रिसीव करने में ये काम आता है पब्लिक की का, और प्राइवेट की को आपको शेयर नहीं करना है, इसका आप विशेष ध्यान रखना। ठीक है फ्रेंड्स, प्राइवेट की आपका संपत्ति है, एक तरह से कहें कि ये अभी तक आपने TimeStope एप्लीकेशन में जो भी कॉइन अर्न किया है उसका चाबी कह सकते हैं, ये प्राइवेट की है। ओके, और जैसा कि TimeStope एप्लीकेशन में KYC का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, मैंने KYC से रिलेटेड दो वीडियो अपलोड किया है अपने चैनल पर, आप जाकर देख सकते हैं। पहला जो वीडियो है उसमें मैंने मेंशन किया है कि आप किस प्रकार से फ्री में KYC का नोटिफिकेशन पा सकते हैं। हालांकि उसमें पेड का भी ऑप्शन है, फाइव हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ दे के आप क्विकली जो है KYC अपना करा सकते हैं TimeStope एप्लीकेशन में। और जो सेकंड वीडियो है उसमें मैंने लाइव KYC के बारे में स्टेप बाय स्टेप इंफॉर्मेशन दिया है, तो वो भी आप जो वीडियो है मस्ट देखिए, ताकि KYC में अगर आपके पास KYC का नोटिफिकेशन आएगा तो उसमें किसी भी प्रकार का कोई प्रॉब्लम ना हो। अब बात करते हैं ऐसे यूजर्स जिनका अकाउंट रिकवर नहीं हो पा रहा है, तो इसके लिए सबसे पहला जो इसका मेथड है प्राइवेट की का। प्राइवेट की अगर आपके पास है तो प्राइवेट की से आप इजीली रूप में इसमें लॉगिन कर पाओगे। लेकिन अगर आपके पास प्राइवेट की नहीं है तो सेकंड ऑप्शन है पासवर्ड से। पासवर्ड के लिए आपके पास आईडी होनी चाहिए जो आपकी है, जैसे कि मेरा टेक्निकल दा है, ऐसे ही आपकी भी जो आईडी है, आईडी वहाँ पर सबमिट करने के बाद लॉगिन वाले सेक्शन में, उसके बाद जो वहाँ पर पासवर्ड वाला सेक्शन है वहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड कर लेना है। फॉरगेट पासवर्ड आप करोगे तो अगर आपने मेल आईडी वहाँ पर वेरीफाई किया है तो मेल आईडी पे एक ओटीपी जाएगा या एक लिंक जाएगा, उस लिंक के थ्रू आप अपना पासवर्ड रिकवर कर पाओगे। लेकिन यहाँ ये भी ध्यान देने वाली बात है फ्रेंड्स कि अगर आपके पास मेल आईडी ऑलरेडी पहले से वेरीफाइड है तो ही आप पासवर्ड को रिकवर कर पाओगे। ठीक है, तो ये दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि इससे पहले भी बहुत सारे वीडियो में मैंने ऑलरेडी मेंशन किया रहता हूँ कि अपने प्राइवेट की को किसी नोटबुक डायरी में नोट करके रख लें, ताकि आपको आने वाले समय में किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम ना हो। लेकिन अगर आपके पास प्राइवेट की भी नहीं है, पासवर्ड भी नहीं है और मेल आईडी भी वेरीफाई नहीं किया है तो फ्रेंड्स इसके लिए सॉरी, क्योंकि TimeStope एप्लीकेशन का जो टर्म एंड कंडीशन है उसको आप फॉलो आपने नहीं किया है स्टार्टिंग में। अगर आपने कहीं से डाउनलोड किया है वहाँ से आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाया है, जिस वजह से आपका वो क्या है कि अकाउंट डिलीट हो चुका होगा। तो इसका आप ध्यान रखना, क्योंकि अगर आप पर डे इसमें जो है कि अटेंडेंस स्कोर कंप्लीट नहीं भी करोगे, ऐसे भी आपका जो अकाउंट है वो डिलीट हो जाएगा। तो मैं आपसे यही सजेस्ट करूँगा कि आप क्या है कि एक नए सिरे से आप timestope एप्लीकेशन में माइनिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो में बताई गई जानकारी कैसा लगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब करके हमें ज़रूर बताएं और कमेंट बॉक्स में अपने व्यूज़ क्या है कि जो आपकी थिंकिंग है वो हमें शेयर करें, उसका भी समाधान हम करेंगे। अब मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, धन्यवाद।